नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल फर्स्ट इन्वेस्टमेंट में। मैं हूं आपका मेंटोर shivansh bhasin. दोस्तों, मैंने आज एक इंटरेस्टिंग वीडियो अपलोड करी है यूट्यूब के अंदर, जिसमें मैंने आप लोगों को बता रखा है मार्च की सीरीज तक का पूरा का पूरा एक्सप्लेनेशन और डाटा, और मुझे लगता है कि मैंने पूरे साल का आप लोगों को ने इस ईयर का बता दिया होगा। सो डेफिनेटली उस वीडियो को चेकआउट करिए एंड अगर आप लोगों को वीडियो वो पसंद आती है तो शेयर करना मत भूलिएगा। बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है एंड आपके सारे के सारे कंसेप्ट मैं वहाँ पर क्लियर कर चुका हूँ कि आगे मार्केट का फ्यूचर क्या है। So definitely go and check that video. और इस वीडियो में हम लोग प्रेजेंट है, इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि कल कौन से पांच स्टॉक्स पे हम लोग ट्रेड कर सकते हैं और निफ्टी बैंक निफ्टी जो जितना वीक है, अब क्या यहाँ से एक अपसाइड देखने को मिल सकती है, क्या एक पुल बैक आ सकता है, क्या ये रिट्रेसमेंट है, तो सारी बातें करने वाले हैं इस वीडियो में। तो लेट्स स्टार्ट। सो सबसे पहला स्टॉक जो मैं आप लोगों के सामने लेकर आया हूं that is Eris life science. Eris life science पे मैं बाय करने की सलाह दे रहा हूं आप लोगों को। आप क्लियरली देख सकते हैं, see first time support, second time support and third time multiple support, fourth time support लेके ऊपर जा रहा है। बट मैं इसको क्यों अच्छा कह रहा हूं, because it's in a rising up trend, higher highs and higher lows continuously it's making. आप देख सकते हैं this is our resistance, second time resistance, third time, fourth time, जब रेजिस्टेंस ब्रेक हुआ इट बिकम सपोर्ट। अब दूसरी बार आ रहा है रीटेस्ट के लिए। तो मैं आप लोगों को हमेशा बताते हुए आ रहा हूं कि फर्स्ट टाइम और सेकंड टाइम रीटेस्ट पे हम लोग बाय कर सकते हैं। अगर ये इस लेवल का ब्रेकआउट देता है तो हम लोग definitely we can go for a buy. जो इसका करंट प्राइस है वो है 581। अगर ये 583 के ऊपर जाता है you can go for a buy. ठीक है, चलिए नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं। और next stock is Reliance. Reliance भी मेरे लिए शॉर्ट है, बिल्कुल क्लियरली शॉर्ट है रिलायंस भी मेरे लिए। अगर मैं आप लोगों को दिखाऊं, ओह एक सेकेंड, यस ठीक है। So let me zoom this particular stock और यहां पर आप क्लियरली देख सकते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल कि ये एक चैनल के अंदर ट्रेड कर रहा है। कंसिस्टेंट फॉल आया, उसके बाद ये एक चैनल के अंदर ट्रेड कर रहा है एंड इस चैनल पे हम लोग एक चीज को ऑब्जर्व कर रहे हैं। See it gave a breakout, इसने एक अप मूव दी, नीचे आया, प्रीवियस लो को ब्रेक करा, हाँ करा, ऊपर गया, क्या प्रीवियस हाई को ब्रेक करा, नहीं करा। तो जब ये लोअर लो बना रहा है, लोअर लो एंड ये लोअर हाई भी बना रहा है और मार्केट वीक भी है और ये निफ्टी का सबसे बड़ा पार्ट भी है, तो क्या बताइए कैसे शॉर्ट करना चाहिए? डेफिनेटली इसे शॉर्ट करना चाहिए। ये 2008 रुपीस पे ट्रेड कर रहा है। अगर ये 2000 के नीचे दोबारा जाता है, एक सेलिंग प्रेशर इसके अंदर भी आ सकता है और 1980 तक भी ये पर्टिकुलर स्टॉक जा सकता है। तो स्टॉक को भी अपनी वॉच लिस्ट के अंदर डेफिनेटली रखिएगा। अगर ये नीचे जाने की कोशिश करता है, गो फॉर अ शॉर्ट। चलिए next stock is Bajaj auto.
ऑटो सेक्टर में मैं डेफिनेटली बहुत ज़्यादा वीक हूँ एंड तब भी मैं आप लोगों को एक बार बजाज ऑटो का अर्ली टाइम फ्रेम दिखा देता हूँ, ठीक है। अर्ली टाइम फ्रेम पे अगर आप देखेंगे कंसिस्टेंटली ये पर्टिकुलर स्टॉक ऊपर रेंज के अंदर ट्रेड करते रहा, ठीक है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कंसिस्टेंटली ऊपर ये ट्रेड करा है, एक up move, retracement, again up move, it created a double top, double top आने के बाद नीचे आया, इस पर्टिकुलर लेवल पे सस्टेन करा है। देखिए first, second, third, fourth, fifth, six, seven, eight, nine, almost 9 घंटे ये इस रेंज के अंदर ट्रेड करा और आखिरी के आर में हम लोगों ने एक सेलिंग प्रेशर देखा और इसके नीचे की क्लोजिंग देखी है। कल अगर इसके नीचे ये दोबारा जाता है, go for a short, I think the target should be this particular level जो कि एट्टी फाइव, अ, थर्टी एट हंड्रेड का लेवल है, ठीक है। करंट प्राइस जो इसका है वो है 3946 का। अगर ये 3935 के नीचे जाता है, गो फॉर अ शॉर्ट, और I think कि ये स्विंग trading के लिए आपको 38 तक का भी टारगेट दे सकता है और आप लोग यहाँ पर एक शॉर्ट पोजीशन इनिशिएट कर सकते हैं। अगर मैं आप लोगों को इसके अंदर एक चीज और दिखाऊंगा तो आई थिंक 200 डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज भी इसने ब्रेक करा है। सी 200 डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज भी ब्रेक करा, रीटेस्ट करा और दोबारा नीचे गया। It's a clear short for me, ठीक है। चलिए नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं। Our next stock is Amara Raja battery. Amara Raja battery पे मैं बाय हूं, ये काउंटर ट्रेड है क्योंकि अगर मार्केट पॉजिटिव खुलती है, पॉजिटिव जाती है, अगर पुल बैक देती है और बजाज फाइनेंस ट्रेड में नहीं मिलता तो आप लोग बजाज फाइनेंस को, सॉरी बजाज ऑटो को छोड़ के आप अमर राजा बैटरी पे ट्रेड कर सकते हैं। तो मैं इसका डेली टाइम फ्रेम ओपन कर देता हूं आप लोगों के लिए एंड यहां पर आप लोगों को क्लियरली दिख रहा होगा कि ये पर्टिकुलर स्टॉक ने क्या करा, अपसाइड, यहां पर मल्टीपल रेजिस्टेंस था, ब्रेकआउट, नीचे आया, ऊपर गया, अगेन ही नीचे आया एंड इस लेवल से दोबारा बाउंस कर रहा है, ठीक है। ये चीज मैंने आप लोगों को पहले भी बताई थी कि अगर ब्रेकडाउन होता है तो हमें सेकंड कैंडल का वेट करना चाहिए एंड तभी हम लोगों को बाय करना चाहिए, बिकॉज नेक्स्ट कैंडल अगर इसके ऊपर क्लोज हो गई है then it's a buy for me, definitely it's a buy for me, ठीक है। सो यहाँ पर हम लोग एक बाय करके चल सकते हैं। राइट नाउ ये पर्टिकुलर स्टॉक जो ट्रेड कर रहा है वो ट्रेड कर रहा है 904 पे। अगर ये 907 के ऊपर ट्रेड करना स्टार्ट करता है, go for a buy. Amara Raja battery stock का नाम है, ठीक है। और next stock is F S L, first source limited, first source solution, ठीक है। सो इस पे एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न बन रहा है और मैं आप लोगों को ये भी दिखा देता हूँ on a daily time frame. तो सी एक क्लियर इस पे एक head and shoulder pattern develop हो रहा है, एक अपसाइड, एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न, और अगर इसका ब्रेकआउट आता है और अपने प्रीवियस स्विंग हाई का भी ब्रेकआउट देता है, यानी कि अगर ये 103 के ऊपर जाता है, go for a buy and I think ये 110 रुपए तक के भी टारगेट्स दिखा सकता है। इस स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर डेफिनेटली रखिएगा, ठीक है। I think our last stock, uh, भी नहीं बचा, हम लोगों ने 5 स्टॉक्स कवर कर लिए। चलिए अब आते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी पे एंड बात करते हैं कि निफ्टी बैंक निफ्टी का सिनेरियो किस तरीके से रह सकता है।
ओके, सो आप देख सकते हैं कंसिस्टेंट फॉल देखने को मिली है हम लोगों को निफ्टी के अंदर। Just wait a second, see अब यहाँ पर एक छोटा सा सपोर्ट है जो ये ले सकता है। Let me show you, see आप देख सकते हैं this is the resistance, second time resistance breakout दिया और फर्स्ट टाइम सपोर्ट लेने आ रहा है। तो यहाँ पर एक बाउंस बैक हमें देखने को मिल सकता है। ये बाउंस बैक होगा शॉर्ट करने के लिए। अब सेल ऑन राइस स्टार्ट हो चुका है, अब यहां पर हमें बाय नहीं करना है, यहां पर हमें सेल ऑन राइस को स्टार्ट करना है, ठीक है। तो यहां पर अगर एक बाउंस आता है तो definitely go for a buy, but जब तक अर्ली कैंडल वन आवर की कैंडल, मैंने आप लोगों को Telegram Channel पे भी बताया था, you can go and follow us on Telegram channel, मैं वहां पर लाइव अपडेट्स कभी कभार प्रोवाइड करवा देता हूं आप लोगों को। एंड आप हमें Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, वहां पर मैं डेली intraday के लिए दो स्टॉक्स भी आप लोगों को बताता हूँ। So let's aim for thousand like अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आ रही है, और देखते हैं कि आप लोग हमें कितना प्यार करते हैं। तो चलिए, अगर ये 14,750 के ऊपर जाता है तो आप लोग बाय कर सकते हैं, बट वन आवर की कैंडल क्लोज होनी चाहिए 14,750 के ऊपर। अगर क्लोज करती है तभी बाय के लिए जाइएगा। जो हमारे टारगेट्स होंगे वो होंगे 14,850 से लेके 14,950 तक के। बट अगर वो क्लोज नहीं करती है और रिजेक्शन देखकर हम लोग देखते हैं दोबारा नीचे आ रहा होता है, you can go for a short but with limited quantities. मैं अभी शॉर्ट करने के लिए नहीं कहूंगा, एक अच्छा पुल बैक आएगा तो हैवी क्वांटिटीज में भी शॉर्ट करना है कर सकते हैं, बट बाय भी कम क्वांटिटीज पे और इस टाइम पे शॉर्ट भी कम क्वांटिटीज पे। तो चलिए बैंक निफ्टी की तरफ बढ़ते हैं। बैंक निफ्टी अगर मैं आप लोगों को बताता हूं तो ऑलमोस्ट अपने हाई से ये सेवन परसेंट तक का करेक्शन कर चुका है। तो अभी भी यहाँ पर एक डाउनफॉल हम देख सकते हैं। सी मैं आप लोगों को दिखाता हूं, यहाँ पे ये एक इसके लिए रेजिस्टेंस हुआ करता था, यहाँ पर सपोर्ट ब्रेकआउट दिया, सपोर्ट लिया, अब यहाँ से इसको भी ब्रेक कर चुका है। अब ब्रेक कर चुका है, कोई बात नहीं कर चुका है। कल अगर इस जोन के ऊपर ये क्लोज नहीं करता, that is the thirty five thousand five hundred, अगर ये 35,500 के ऊपर क्लोज नहीं करता, मैं कह सकता हूं यहां पर एक सेलिंग प्रेशर दोबारा आ सकता है। तो यहां पर बी कॉशियस, मुझे पता है कि कल एक शायद पुल बैक आ जाए क्योंकि इतना ज्यादा गिर चुका है, बट अगर आता है बाय करिए, मैं मना नहीं कर रहा बाय करने के लिए, कम क्वांटिटीज पे बाय करेगा, बट जो लेवल बोले हैं उन्हीं लेवल्स के ऊपर बाय करेगा। 35,550 के ऊपर वन आवर की कैंडल क्लोज करे, you can go for a buy. 14,750 के ऊपर वन आवर की कैंडल क्लोज करे, you can go for a buy. So guys, market बहुत ज़्यादा कॉशियस होने वाली है। मार्च के लिए मैंने पूरा आपको बता दिया है, सारे फैक्टर्स इंक्लूडेड हैं, वहां जाके वीडियो जरूर चेक करिएगा, सारी नॉलेज आपको प्रोवाइड हो जाएगी। एंड गाइस, इसी मार्केट पे, इस ज़्यादा वॉलेटिलिटी मार्केट पे किस तरीके से अगर आप लोग intraday ट्रेडर, intraday में ट्रेड नहीं ले पाते, लाइव मार्केट पे ट्रेड नहीं ले पाते, तो मैंने एक सर्विस स्टार्ट करी जिसमें मैं आप लोगों को लाइव मार्केट पे हेल्प करूंगा। जो स्टॉक्स मैं बाय करता हूँ और जो स्टॉक्स मुझे डेफिनेटली पसंद है, जो कि मैं बाय करने के बारे में सोचता हूँ बट मैं कैपिटल के थ्रू बाय नहीं करता, तो वो आप लोगों को मैं डेफिनेटली सजेस्ट करूंगा। तो नीचे डिस्क्रिप्शन पे आपको उसका लिंक मिल जाएगा WhatsApp Number का, आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं क्वेरी से रिलेटेड, आप सीधा डाल सकते हैं योर मेंबरशिप प्लान, और वहां पर मैं आप लोगों को सारी डिटेल्स जो मेरे एसोसिएट है वो आप लोगों को प्रोवाइड करा देगा।
ठीक है, Telegram पे भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, सारी चीज़ें आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड हो जाएंगी। Go and use this description. तो मैं मिलता हूं आप लोगों से अगली वीडियो पे। डेफिनेटली आप लोगों को अगर वीडियो पसंद आई तो थाउजेंड लाइक का एम करते हैं एंड आप लोग प्यार दीजिएगा, शेयर करने की भी कोशिश करेगा इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ। एक चीज़ का मैं आप लोगों से क्वेश्चन चाहता हूँ, मैं ये मेरे वीडियोस मेरी फैमिली देख रही थी एंड वो मुझे कह रही थी जब भी मैं आप लोगों के साथ कांटेक्ट में आता हूँ तो मैं बहुत तेज़ी तेज़ी से बोलना स्टार्ट कर देता हूँ, बहुत स्पीड में बोलता हूँ। क्या ये स्पीड में जो मैं बोलता हूँ आप लोगों को समझ में आ रहा है कि मैं हल्के हल्के बोलना स्टार्ट करूँ? ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बता सकते हैं, मैं इंप्रूव करने की डेफिनेटली कोशिश करूंगा। तो मैं मिलता हूँ आप लोगों से अगली वीडियो पे। मैं shivansh bhasin साइनिंग ऑफ।